क्या आपको स्क्रीन पर एल्बर्ट आइंस्टाइन दिखे? नहीं दिखे तो वेट में बताता हूँ। उससे पहले आप मुझे ये बताओ कि इन दोनों बॉल्स में से कौन सी बॉल बड़ी है। मैं आपको टेन सेकेंड दे रहा हूँ, देखकर ये बताओ कि कौन सी बॉल बड़ी है। And your time starts now. क्या आपको ये दोनों बॉल्स में से ऊपर वाली बॉल की साइज बड़ी लग रही है? तो वेल मैं आपको बता दूं कि एक्चुअली ये दोनों बॉल की साइज इक्वल है। इन बॉल्स के पीछे ये जो बैकग्राउंड है उसी के चलते ऊपर वाली बॉल आपको बड़ी लग रही है। क्या अभी भी आपको ये ऊपर वाली बॉल बड़ी लग रही है? तो वेल वीडियो को पॉज करके आप खुद ही स्केल से मेजरमेंट कर सकते हो। आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही Mind Blowing optical illusion देखने वाले हैं जिसे देखकर आप सभी शॉक हो जाओगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी आप इस इमेज को देखो, क्या आपको ये ब्लू बॉल्स फ्लोट होते हुए दिखाई दे रहे हैं या नहीं? अगर नहीं दिखाई दे रहे हैं तो आप कोई भी एक एंड से दूसरे एंड तक डायगोनली स्लो स्लो देखो, तब आपको ये ब्लू बॉल्स फ्लोट होते हुए दिखाई देंगे। Now next one. जैसे कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया थी कि ये इमेज में एल्बर्ट आइंस्टाइन है, लेकिन क्या आपको एल्बर्ट आइंस्टाइन दिखे? अभी मैं आपको टेन सेकेंड दे रहा हूँ, आपको एल्बर्ट आइंस्टाइन ढूंढ कर बताना है। And your time starts now. क्या आपको एल्बर्ट आइंस्टाइन दिखाई दिए या नहीं? नहीं दिखाई दिए तो आप सिंपली अपने स्क्रीन से दूर जाओ, या फिर आप इस वीडियो को मोबाइल से देख रहे हो तो आप अपने मोबाइल स्क्रीन को थोड़ा दूर करो। स्क्रीन को थोड़ा दूर करने से ही आपको एल्बर्ट आइंस्टाइन इजीली दिख जाएंगे। Now next one. ये illusion काफ़ी मज़ेदार है। अभी आपको स्क्रीन पर ये इमेज में लड़की दिख रही होगी। अभी हमें इस लड़की को इस रिंग के अंदर डालना है, लेकिन अभी आप ये सोचोगे कि ये कैसे होगा। तो वेल आपको स्क्रीन पर ये जो डॉट दिख रहा है उसे देखो और उस डॉट को देखते हुए आप स्क्रीन के क्लोज आओ, तब आपको ये लड़की रिंग के अंदर जाती हुई दिखाई देगी। इसे ट्राई ज़रूर करें। Now next one. अभी आप इस इमेज को देखो, क्या आपको इस इमेज में एक लड़की स्माइल करती हुई दिखाई दे रही है? तो वेल इसका आंसर है यस। लेकिन अब आप स्क्रीन से दूर जाओ या फिर अपनी स्क्रीन को अपने से दूर करो। स्क्रीन को दूर करने से आपको ये स्माइल करती हुई लड़की एक्सप्रेशन चेंज करती हुई दिखाई देगी। क्या स्क्रीन दूर करने से ये लड़की के एक्सप्रेशन कुछ ऐसे हो गए जैसे कि हमें गुस्से में देख रही हो? Now next one. अभी आप इस इमेज को देखो, क्या आपको इस इमेज में जो ग्रीन लाइंस है वो मूव होती हुई दिखाई दे रही हैं? दरअसल ये इमेज में कोई लाइंस मूव नहीं हो रही है, और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया ये एक इमेज है और इस इमेज को कुछ इस तरह डिजाइन किया गया है जिस वजह से ये लाइंस हमें मूव होते हुए दिखाई देती हैं। Now next one. अभी आपको इस इमेज में कई छोटे छोटे ब्लैक बॉक्स दिखाई दे रहे होंगे और इन्हीं बॉक्सेस के एजेस में आपको ब्लैक डॉट्स भी दिखाई दे रहे होंगे। लेकिन हैरानी की बात यह है कि जब हम रैंडमली इस इमेज में देखते हैं तभी ये डॉट्स हमें दिखाई देते हैं, और अगर हम इन डॉट्स को एक एक करके देखने की कोशिश करते हैं तब ये डॉट्स डिसअपियर हो जाते हैं। Now next one. अभी आप इस इमेज को देखो और ये बताओ कि इस इमेज में कौन सा फिगर बड़ा है।
मैं आपको टेन सेकेंड दे रहा हूँ and your time starts now. क्या आपको ऊपर वाला फिगर बड़ा दिखाई दे रहा है? तो वेल मैं आपको बता दूं कि दोनों ही फिगर की साइज इक्वल है और ये फिगर हमें एक दूसरे से बड़े या छोटे इसलिए दिखाई दे रहे हैं क्योंकि इस इमेज के बैकग्राउंड को कुछ ऐसा ही डिजाइन किया गया है। Now next one, अभी आप ये बताओ कि इस इमेज में इन दोनों हेलीकॉप्टर्स के ब्लेड्स में से कौन सा ब्लेड बड़ा है। मैं आपको टेन सेकेंड दे रहा हूँ and your time starts now. क्या आपको ऊपर वाला ब्लेड बड़ा दिखाई दे रहा है? तो वेल ऊपर और नीचे दोनों ही ब्लेड की साइज इक्वल है। Now next one, अभी आप इस इमेज को देखो और मैं आपको टेन सेकेंड दे रहा हूँ, ये बताओ कि ये पेंसिल्स कितनी हैं and your time starts now. क्या आपको सेवन पेंसिल्स दिखाई दी या फिर सिक्स? तो वेल हम जब ऊपर से इसे काउंट करते हैं तब ये पेंसिल्स की काउंट सेवन होती है और वहीं जब हम इसे नीचे से काउंट करते हैं तब इसका काउंट सिक्स होता है। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? तो वेल इस इमेज को कुछ इस टाइप डिज़ाइन किया गया है जिस वजह से इसका काउंट ऊपर और नीचे से दोनों अलग अलग आते हैं। असल में इस टाइप का डिज़ाइन रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता। अभी आप इस इमेज को देखो और कमेंट करके ये बताना कि इस इमेज में आपको कौन दिखाई दे रहा है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और इसका सेकंड पार्ट चाहिए हो तो कमेंट करके ज़रूर बता देना और चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।